नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with santosh में। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Haryana police practice set number 20। इससे पहले हम 19 Practice Set कर चुके हैं, यानी कि 19 Practice Set कर चुके हैं, 20 बार आएगा हमारा। हम 25 क्वेश्चंस के Practice Set लगा रहे हैं यहाँ पर हरियाणा पुलिस से रिलेटेड। और ये वो सभी क्वेश्चन हैं जो प्रीवियस ईयर में आ चुके हैं या फिर जिनके आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो पिछली वीडियो में हमने जो क्वेश्चन दिया था उसका सही आंसर दिया था और अच्छे कमेंट किए थे, उन लोगों के नाम अनाउंस करते हैं। सबसे पहला नाम आता है वो पूजा धारीवाल जी हैं, जिन्होंने 25 में से 25 अंक प्राप्त किए थे। उसके बाद रवि यादव जी हैं, रवि कुमार जी हैं और प्रवीण कुमार जी हैं। तो जो बच्चा इस वीडियो में अच्छी परफॉर्मेंस देगा, इस क्लास में अच्छी परफॉर्मेंस देगा, उसका नाम नेक्स्ट वीडियो में मैं अनाउंस करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। गुलाब के फूल की पैदावार एशिया में सबसे अधिक कहाँ होती है? तो सिर्फ भारत में नहीं, हरियाणा में नहीं, एशिया की बात कर रहे हैं हम। सबसे ज़्यादा जो गुलाब के फूल की पैदावार होती है वो चंडीगढ़ में होती है भाई। चंडीगढ़ हरियाणा, पंजाब और चंडीगढ़ की संयुक्त रूप से राजधानी है। हरियाणा पंजाब उच्च न्यायालय चंडीगढ़ में स्थित है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। ताजेवाला हेडवर्क्स नामक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है बताइए भाई। तो ताजेवाला से ही आप समझ गए होंगे कि ताजेवाला नामक जो स्थान है हमारा वो यमुनानगर में स्थित है। तो इसका सही आंसर यमुनानगर हो जाएगा, क्योंकि ताजेवाला से पश्चिमी यमुना नहर निकाली गई है। तो इसका राइट आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन लेंगे। भाखड़ा नहर द्वारा हरियाणा के किस जिले में सिंचाई का कार्य किया जाता है? तो किस जिले में किया जाता है? सिरसा में, रोहतक में, हिसार में। तो इसका सही आंसर जो होगा वो ये सभी हो जाएगा, क्योंकि इन तीनों डिस्ट्रिक्ट में भाखड़ा नहर के द्वारा सिंचाई का कार्य किया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? जिला महेंद्रगढ़ का किस चीज़ के उत्पादन में हरियाणा राज्य में प्रथम स्थान है? तो जो सरसों का उत्पादन है वो सबसे ज़्यादा महेंद्रगढ़ में होता है। हरियाणा में सरसों की जो फसल होती है उसका सब, सबसे ज़्यादा उत्पादन हरियाणा में महेंद्रगढ़ ज़िले में होता है। अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा सरकार द्वारा किस वर्ष दस जमा दो जमा तीन शिक्षा प्रणाली लागू की गई थी? तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ पिचासी से छियासी में। और अब 2020 में नई शिक्षा नीति लागू की गई है, तो इसके बारे में हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, उसमें जिक्र करेंगे। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन याद रखिए। दस जमा दो जमा तीन शिक्षा प्रणाली हरियाणा में उन्नीस सौ पिचासी छियासी में लागू की गई थी।
खोड़िया नृत्य प्रसिद्ध है, तो खोड़िया नृत्य किससे प्रसिद्ध है, कहाँ के लिए प्रसिद्ध है? तो ये मध्य हरियाणा में प्रसिद्ध है। मध्य हरियाणा का हम जिक्र करें तो जींद, रोहतक, हिसार जो ये क्षेत्र है ये मध्य हरियाणा में पड़ता है, और कैथल भी, जिसमें खोड़िया नृत्य किया जाता है। वैसे हमारे भिवानी में भी खोड़िया नृत्य किया जाता है और ये लड़के के विवाह के अवसर पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन लेंगे। किंवदंती के अनुसार पांडवों ने हरियाणा राज्य के किस स्थान पर जयंती देवी के सम्मान में मंदिर का निर्माण करवाया? तो जयंती देवी मंदिर हमारा कहाँ पर स्थित है? सबको पता है, जींद में। आज आपको एक बात नहीं पता चली है कि किवंदी किंवदंती के अनुसार पांडवों ने हरियाणा राज्य के जयंती देवी मंदिर का निर्माण करवाया था। तो ये बात पता चल गई कि पांडवों ने इसका निर्माण करवाया था। आपको पहले पता था कि जयंती देवी मंदिर जींद में है, लेकिन आज आपको पता चला है कि पांडवों ने इसका निर्माण करवाया था। और ये बात किसने कही है कि पांडवों ने इसका निर्माण कराया था? किंवदंती ने। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन लेंगे। प्रसिद्ध कहानीकार लेखक विशंभरनाथ कौशिक पराये लिखते थे जो मासिक पत्रिका में प्रकाशित हुए थे। तो वो क्या लिखते थे जो एक मासिक पत्रिका में छपते थे? वो लिखते थे दुबे जी के पत्र के नाम से एक उन्होंने सीरीज चलाई थी जो कि मासिक पत्रिका में छपती थी। उसमें वो तत्कालीन मुद्दों के ऊपर लिखते थे दुबे जी के पत्र के नाम से। अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा के निम्न जिलों को जनगणना 2011 के अनुसार उनकी जनसंख्या के घटते क्रम के आधार पर व्यवस्थित कीजिए, यानी कि पहले सबसे ज़्यादा, फिर सबसे कम, फिर उससे कम। तो जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या है ऑप्शन के हिसाब से बताना है आपको, वो सबसे पहले नंबर पर फरीदाबाद आएगा, उसके बाद हिसार आएगा, फिर हमारा गुड़गांव आएगा और फिर रोहतक आएगा, यानी कि A B D C, A B D C. तो इसका सी जो आंसर होगा वो हमारा सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा में निम्न मुख्यमंत्रियों को कालानुक्रमित क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी कि सबसे पहले कौन बना, उसके बाद कौन बना, उसके बाद कौन बना। तो सबसे पहले हमारे चौधरी बंसीलाल बने थे उन्नीस सौ अड़सठ में, और कब तक रहे थे? उन्नीस सौ पिचहत्तर तक। और उन्नीस सौ पिचहत्तर में बने बी डी गुप्ता, ये रहे थे उन्नीस सौ सतहत्तर तक। उन्नीस सौ सतहत्तर में देवीलाल बने और फिर सबसे लास्ट में हमारे भजन लाल बने थे। तो ये क्रम रहेगा इसका एक दो तीन चार, सही आंसर हो जाएगा हमारा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे।
हरियाणा का शीतला माता का मंदिर किस वास्तुशिल्पीय पैटर्न पर डिजाइन किया गया है? यानी कि कौन सी प्राचीन जो वास्तुकला है जिसके आधार पर हरियाणा का शीतला माता मंदिर जो कि गुड़गांव में स्थित है बनाया गया है, डिजाइन किया गया है। तो ये मुगल कालीन जो हमारी वास्तुकला होती थी उसके पैटर्न के ऊपर बनाया हुआ है शीतला माता मंदिर, जो कि गुड़गांव में स्थित है। इसे चेचक की माता भी कहा जाता है, शीतला माता को। अगला क्वेश्चन लेंगे, केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान C S S R I Karnal की स्थापना हुई। तो करनाल में इसकी स्थापना कब की गई थी? केंद्रीय मिट्टी लवणता अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब की गई थी? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट हुआ है। तो 1969 में। इसका सही आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेंगे। तो साथ साथ लाइक करते रहें वीडियो को, कमेंट करें कि आपने इसका क्या आंसर किया है। निम्न में से कौन सा हड़प्पा सभ्यता स्थल फतेहाबाद हरियाणा में स्थित है? तो कौन सा जो हड़प्पा सभ्यता से संबंधित स्थल है और जो कि फतेहाबाद में स्थित है? तो बनावली जो है ये हमारा फतेहाबाद में स्थित है। बनावली और राखीगढ़ी ये दो स्थल ऐसे हैं जिसको लेकर आपको कन्फ्यूजन होता है। तो बनावली फतेहाबाद में है और जो राखीगढ़ी हमारा वो हिसार में स्थित है। दोनों मोस्ट इंपोर्टेंट है, दोनों को याद रखना, हड़प्पा सभ्यता के स्थल है दोनों। अगला क्वेश्चन लेंगे, हरियाणा में अम्बाड़ा कैंटोनमेंट छावनी की स्थापना कब हुई? तो अम्बाड़ा कैंट की या अम्बाड़ा छावनी की स्थापना कब की गई थी? ये की गई थी हमारी 1843 में। कब की गई थी? 1843 में। अब अम्बाड़ा, अम्बाड़ा में जो 1843 में छावनी बनाई थी, इसी के अंदर जो रफेल हमारे विमान आए हैं, जो कि हमारे लड़ाकू विमान हैं, उनको उतारा गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, हरियाणा के पलवल जिले की स्थापना की तारीख है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ये भी पीजीटी का एग्जाम हुआ था इंग्लिश का 2016 में, उसमें पूछा हुआ क्वेश्चन है कि पलवल जिले की स्थापना का जो डेट है वो बताना है आपको। तो आपको एक बात पता है कि पलवल की स्थापना या पलवल जिला बना था वो 2008 में बना था। तो तारीख ऑप्शन के हिसाब से आप टिक कर सकते हो इसमें, 15 अगस्त 2008 को पलवल जिला बना था। तो सभी जिलों की स्थापना दिवस डेट वो याद होनी चाहिए आपको। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे जब हरियाणा के प्रथम मुख्यमंत्री निर्वाचित हुए? तो भारत के पहले मुख्यमंत्री कौन बने थे बताइए, कौन बने थे भाई? बी डी शर्मा, पंडित भगवत दयाल शर्मा। कौन बने थे? पंडित भगवत दयाल शर्मा। तो उस समय हमारे जो मुख्य चुनाव आयुक्त थे वो कौन थे? तो इसमें से वो कोई नहीं थे। तो थे कौन फिर वो? वो थे हमारे कल्याण सुंदरम। कौन थे? कल्याण सुंदरम। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपके लिए नया क्वेश्चन होगा। कल्याण सुंदरम उस टाइम पर हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त थे। निम्न सभी हरियाणा राज्य की नदियां हैं सिवाय घग्गर नदी हरियाणा की है, दोहन नदी है, इंदौरी नदी है। घग्गर हमारी उत्तर हरियाणा की नदी है और इंदौरी और दोहन जो नदियां हैं वो हमारी दक्षिण हरियाणा की नदियां हैं। हरियाणा में दो प्रकार की नदियां हैं, उत्तर हरियाणा की और दक्षिण हरियाणा की। कोटला जो है वो झील है, हरियाणा में ही है। तो आज का आपका क्वेश्चन यही रहेगा कि कोटला झील कहाँ स्थित है। जो सही आंसर देगा उसका नाम अनाउंस करेंगे अगली वीडियो में। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। निम्न में से कौन सा नृत्य होली त्यौहार पर किया जाता है? तो कौन सा नृत्य किया जाता है भाई? लूर नृत्य। लूर नृत्य किया जाता है होली के त्यौहार पर। खोड़िया नृत्य लड़के की शादी में, गुगा नृत्य गुगा नवमी के दिन, और रामलीला का आप सबको पता ही है कि कब किया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा में म्हारा गांव जगमग गांव योजना प्रारंभ की गई, कब प्रारंभ की गई थी भाई? तो यहाँ पर थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है क्योंकि 2015 सभी में दे रखा है, सबको पता है कि 2015 में की गई थी। तो इन्होंने इंडिविजुअल डेट भी दे दी इनके साथ साथ कि 1 जुलाई को, 20 अक्टूबर को, 15 अगस्त को, 15 दिसंबर को। तो म्हारा गांव जगमग गांव योजना की शुरुआत हुई थी हमारे 1 जुलाई 2015 को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। अगला क्वेश्चन लेंगे। निम्न सभी जिले अम्बाड़ा कमिश्नरी के अंतर्गत आते हैं सिवाय। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? अम्बाड़ा तो आता ही है, कैथल आता है, पंचकुला आता है, तो करनाल नहीं आता भाई। तो इसका आंसर हो जाएगा करनाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा का कौन सा स्थान स्वाधीनता सेनानी लाला लाजपत राय के राजनीतिक तथा साथ ही साथ सामाजिक गतिविधियों का स्थल था? तो लाला लाजपत राय का जन्म और उनका जो सामाजिक गतिविधियां हुई थी या राजनीतिक गतिविधियां हुई थी वो हिसार में ही हुई थी।
लाला लाजपत राय जी ने असहयोग आंदोलन में बढ़ चढ़कर भाग लिया था और कांग्रेस के अधिवेशनों में भी वो भाग लेते रहते थे और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में उन्होंने अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है। तो उनका संबंध हिसार जिले से है भाई। अगला क्वेश्चन लेंगे, राज्य सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्तियां कौन करता है? दो ही ऑप्शन है, ये क्वेश्चन किसी को गलत नहीं करना और ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, सिर्फ दो ऑप्शन है आपके लिए, कमेंट करके बताओगे और साथ ही साथ ये बताओगे कि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है। हरियाणा में भी बताओगे और किसी अदर स्टेट में भी बताओगे। पंजाब और हरियाणा दोनों का बता देना कि हरियाणा में कौन करता है और पंजाब में कौन करता है। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके लिए है और जो नए स्टूडेंट हैं जिनको नहीं पता उनके लिए कमेंट में इसका आंसर छोड़ दिया जाएगा, बाद में आप कमेंट पढ़ लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। सम्राट हर्षवर्धन के किस पूर्वज राजा ने थानेसर नगर के समीप थानेश्वर महादेव मंदिर बनवाया था? तो ये किसने बनवाया था? पुष्पभूति ने। पुष्पभूति सम्राट हर्षवर्धन के पूर्वज थे, उन्होंने थानेश्वर महादेव मंदिर बनवाया था। कहाँ बनाया था? थानेसर नगर में। थानेसर हमारा कहाँ पर स्थित है? कुरुक्षेत्र में। अगला क्वेश्चन लेंगे, अलबरूनी की प्राचीन पुस्तक किताब उल हिंद में निम्न में से किस झील के नाम का उल्लेख हुआ है? तो किस झील का उल्लेख हुआ भाई? ब्रह्म सरोवर झील का उल्लेख किया गया है अलबरूनी की पुस्तक किताब उल हिंद में। ब्रह्म सरोवर हमारा कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र में। और ये सबसे पवित्र स्रोत जो हमारा सरोवर है वो माना जाता है और ऐसी मान्यता है कि इसमें स्नान करने से सभी दुख दूर हो जाते हैं, सभी पाप धुल जाते हैं और बहुत ही मान्यता है इसकी। अगला क्वेश्चन लेंगे, इसमें से सही जोड़े का चयन करना है भाई। तो कपाल मोचन रोहतक में, ब्रह्म सरोवर कुरुक्षेत्र में, पांडु पिंडारा यमुनानगर में, अस्थल बोर जींद में। तो बताना कि इनमें से कौन सा सही है। तो ब्रह्म सरोवर जो है वो हमारा कुरुक्षेत्र में है, इसमें ये सही रहेगा। और पांडु पिंडारा हमारा यमुनानगर में नहीं है, जींद में है। स्थल बोर हमारा रोहतक में है और कपाल मोचन हमारा यमुनानगर में। इसका सही मिलान अगर आप करोगे तो क्या रहेगा इसका सही मिलान?
स्थल बोर हमारा रोहतक में, ब्रह्म सरोवर कुरुक्षेत्र में ही रहेगा, पांडु पिंडारा जींद में, स्थल बोर हमारा रोहतक में, और जो हमारा कपाल मोचन है वो यमुनानगर में रहेगा भाई। तो आज की क्लास में इतना ही। हमने 25 क्वेश्चन किए और इनके ऑप्शन के आधार पर डिस्कस किया। आपको क्लास कैसी लगी कमेंट में बताएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, पढ़ते रहें। बहुत जल्द एचएसएससी अपने, अपना शेड्यूल डिसाइड करेगा और हम सबको बताएगा कि कब से एग्जाम होंगे। जो ही कोविड की जो प्रक्रिया है वो धीरे धीरे बहुत ही कम हो रही है और जो ये कंट्रोल में होगी हमारे एग्जाम होंगे। तो आप अक्टूबर नवंबर मानकर चलो कि आपके एग्जाम हो जाएंगे, वो चाहे हरियाणा पुलिस का हो, ग्राम सचिव, कैनाल पटवारी, रेवेन्यू पटवारी, महिला सुपरवाइजर, सब इंस्पेक्टर जनरल, सभी एग्जाम होंगे। पीजीटी भी होगा और टीजीटी और जेबीटी की भर्ती भी आएगी। जेबीटी की भर्ती तो एकदम स्टैंड बाई पे है। उसके बाद टीजीटी की भी संभावना है कि पहले स्टेट होगा और उसके बाद टीजीटी की भी भर्ती आए। तो तैयारी करते रहें। ग्रुप डी, क्लर्क और कुछ ग्रुप सी की वैकेंसी और आएंगी जो कि कॉमन एग्जाम होगा। तो तैयारी करते रहें। आने वाले टाइम में बहुत वैकेंसी आने वाली हैं, तो मेहनत करें, मेहनत का कोई दूसरा विकल्प नहीं है। तो धन्यवाद दोस्तों, भगवान करे आपका दिन शुभ हो। कमेंट में बताएं कि आपने कितने मार्क्स प्राप्त किए हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। धन्यवाद दोस्तों।